देन उसके बाद फिर गाइस यहाँ पे आपको जितने अमाउंट का यहाँ पे लोन ऑफर करेगा, जितना भी क्रेडिट लिमिट देगा, उसको आप अपने अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफर कर सकते हैं यूपीआई के थ्रू। वो डायरेक्टली फोन पे के थ्रू आपके अकाउंट में। गाइस मैं हूं आर्यन और आप देख रहे हैं techno Aryan यूट्यूब चैनल। तो गाइस अगर आपको छोटे अमाउंट का लोन चाहिए, आपको 5000 से लेकर 10000 के बीच में लोन चाहिए, तो आपको fatak pay में ईजिली लोन मिल जाएगा। दस हज़ार रुपये अमाउंट का लोन आपको आसानी से मिल जाता है। और यहाँ पे मैंने भी लोन लिया हुआ है, इसलिए मैं आपको इस एप्लीकेशन के बारे में बता रहा हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे मैं fatak pay को ओपन करता हूँ और ये देखिए गाइस यहाँ पे मेरा टोटल क्रेडिट लिमिट है यहाँ पे छः हज़ार रुपये, जिसे मैंने यूज़ कर लिए हैं। मुझे पाँच हज़ार का ज़रूरत था तो मैंने यहाँ पे छः हज़ार का यहाँ पे लोन लिया हुआ है। तो आपको भी यहाँ पे आसानी से दस हज़ार, पंद्रह हज़ार भी यहाँ पे आपको मिल सकते हैं। अगर आपको छोटा अमाउंट का लोन चाहिए, पाँच हज़ार से लेकर पंद्रह बीस हज़ार रुपये तक का आपको लोन मिल जाता है। यहाँ पे आपको ज़्यादा चार्जेस नहीं लगते हैं। ये hundred percent safe and secure application है और आर बी आई रजिस्टर्ड है। तो यहाँ पे आप बेझिझक लोन ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मैंने खुद लोन लिया हुआ है, इसीलिए मैं आपको ये एप्लीकेशन सजेस्ट कर रहा हूँ। तो स्टार्टिंग में आपको क्या क्या यहाँ पे फिल करना है, क्या क्या डिटेल डालना है, वो मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या क्या फिल करना है, जिससे आपको लोन मिलने में और ज़्यादा आसानी हो। तो इस एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर लेंगे, जिससे आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा बोनस, एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाता है और लोन मिलने के चांसेस भी आपके बढ़ जाते हैं। तो आपको दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन करना है। फिर आपको स्टार्टिंग में कुछ कुछ परमिशन मांगेगा, उसको अलाउ करते जाना है। फिर आपको टर्म कंडीशन यहाँ पे टिक करना है इस तरह से, देन अलाउ कर देना है। देन अब यहाँ पे गाइस आपको अपना नंबर इंटर करना है, वही नंबर इंटर करना है जो आपके आधार कार्ड से लिंक हो और जो आपके बैंक अकाउंट से लिंक हो, तो वही नंबर आपको इंटर करना है। नंबर इंटर करने के बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है और नंबर वेरीफाई कर लेना है। नंबर वेरिफिकेशन के बाद गाइस यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम इंटर कर देना है। और नीचे में सबसे इंपॉर्टेंट जो है रेफरल कोड डालना मत भूलना, क्योंकि यहाँ पे अगर आप रेफरल कोड डालते हैं तो यहाँ पे आपको एक हज़ार रुपये तक का कैशबैक मिल सकता है और लोन मिलने के चांसेस भी ज़्यादा हो जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना नाम इंटर कर देना है जो आपके पैन कार्ड में लिखा हुआ है। फिर यहाँ पे आपको रेफरल कोड इंटर करना है। यहाँ पे आपको स्क्रीन की साइड में भी दिखाई दे रहा होगा रेफरल कोड, बिल्कुल वही कोड इंटर करना है। देन आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है और यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे ये रेफरल कोड वेरीफाई हो चुका है और यहाँ पे आपको कैशबैक भी मिलेगा ही मिलेगा। फिर आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। देन अब यहाँ पे गाइस आपको एम्प्लॉयमेंट टाइप पूछा जाएगा, तो यहाँ पे आपको अपना एम्प्लॉयमेंट टाइप इंटर करना है। और अगर आपके पास कोई भी काम धंधा नहीं है, अगर आप स्टूडेंट भी हो, फिर भी यहाँ पे आपको क्या इंटर करना है मैं आपको बताता हूँ। अगर आप कोई वर्क करते हैं तो यहाँ पे बेझिझक आप यहाँ पे अपना वर्क डिटेल यहाँ पे इंटर कर सकते हैं। बट अगर आप कोई भी काम धंधा नहीं करते हैं, अगर आप स्टूडेंट भी हो, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड कर देना है। इस तरह से आपको सेल्फ एम्प्लॉयड पे क्लिक करना है। फिर आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। फिर अब यहाँ से गाइस आपको अपना पैन डिटेल इंटर करना है, पैन कार्ड का नंबर और अपना डेट ऑफ बर्थ। तो यहाँ पे मैंने पैन नंबर और डेट ऑफ बर्थ दोनों इंटर कर दिया है। देन आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे गाइस आपको अपना आधार वेरीफाई करना है, verify with DigiLocker. DigiLocker में अपना आधार वेरीफाई कर लेना है। देन यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर इंटर करना है। फिर गाइस यहाँ पे आपको अपना सिक्योरिटी पिन, जो आपका छः डिजिट का पिन होगा, उसको इंटर करना है। और अगर आपको अपना सिक्योरिटी पिन याद नहीं है तो आपको फॉरवर्ड कर लेना है। आपको क्या करना है, फॉरवर्ड माई पिन पे क्लिक करना है और पिन को फॉरवर्ड कर लेना है। यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आपका पिन फॉरवर्ड हो जाएगा। फिर यहाँ से गाइस आपको अलाउ करना है, इस तरह से अलाउ कर देना है।
और ये यहाँ पे आधार वेरीफाई हो चुका है। देन आपको डन पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे गाइस आपको अपना मंथली इनकम डालना है। आप जो भी काम करते हैं उसका मंथली इनकम कितना बनता है वो एंटर करना है। और अगर आपके पास कोई काम धंधा नहीं है, आप स्टूडेंट भी हो, तो आपको मंथली इनकम कितना डालना है, यहाँ पे मिनिमम आपको तीस हज़ार डालना ही है। तीस हज़ार मंथली इनकम यहाँ पे डालना ही डालना है। फिर टाइप ऑफ रेसिडेंस, तो आपको इस पर क्लिक करना है। देन यहाँ पे पूछा जा रहा है पर्सनल, रेंटल, पेरेंटल, अदर्स, तो आपको पर्सनल करना है इसको, पर्सनल कि हम खुद से रहते हैं। देन अब आपको लास्ट स्टेप यही रहेगा, आपको प्रोसीड टू पे पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे गाइस आपको एक सौ अट्ठारह रुपये पे करने पड़ेंगे, जिससे आपके फ़ोन पे के थ्रू वो लोग ऑटो डेबिट जो है वो ऑन कर सकें और ये पैसा तुरंत वापस भी आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद फिर आपको फ़ोन पे के थ्रू इसको पे कर देना है। देन उसके बाद फिर गाइस यहाँ पे आपको जितने अमाउंट का यहाँ पे लोन ऑफर करेगा, जितना भी क्रेडिट लिमिट देगा, उसको आप अपने अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफर कर सकते हैं यूपीआई के थ्रू। वो डायरेक्टली फ़ोन पे के थ्रू आपके अकाउंट में चला जाएगा।